तो आज का पहला मैच जो हम चैनल में वीडियो के थ्रू कवर करने वाले हैं वो रहेगा यूरो 2020 का match Czech Republic versus Denmark के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो Czech Republic और डेनमार्क के बीच ये quarter final match neutral venue Baku में आज रात 9:30 पीएम पे खेला जाएगा। अब अगर आप फीफा रैंकिंग्स देखेंगे तो डेनमार्क की फीफा रैंकिंग टेंथ है, Czech Republic की फीफा रैंकिंग फोर्टीन्थ है। तो रैंकिंग में तो बहुत बड़ा गैप है दोनों के टीम के बीच में। डेनमार्क क्लियरली आगे है, लेकिन ओवरऑल ऐसा नहीं है। इस टूर्नामेंट में Czech Republic ने भी बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस किया है, वहीं डेनमार्क ने भी सरप्राइजिंगली एरिक्सन के ना होने के बिना भी उन्होंने बहुत अच्छा किया। वैसे मुझे इनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी नहीं, जब पहले मैच में आपको याद होगा वो सब एरिक्सन के साथ जो हुआ उसके बाद एरिक्सन बाहर हुए, तो मुझे इनसे उम्मीद नहीं थी कि इस स्टेज ऑफ the tournament तक पहुंच जाएंगे, लेकिन इन्होंने एरिक्सन के ना होने के बावजूद, अपने बेस्ट प्लेयर के ना होने के बावजूद क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है। और यहाँ पे देखेंगे बहुत ओपन मैच है, ये दोनों कंट्रीज़ एक दूसरे को हरा सकती है। तो वैसे ये दोनों countries as a surprise package के तौर पे आप देखेंगे, क्योंकि दोनों से स्टार्टिंग ऑफ द टूर्नामेंट में इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं थी, खासतौर पे Czech Republic से, और फिर भी वो यहाँ तक पहुँच गए। अगर देखेंगे राउंड ऑफ 16 में डेनमार्क का जो मैच हुआ था वेल्स से हुआ था, 4-0 से उन्होंने हराया था, और डेनमार्क ने लास्ट अपने दो मैचेस में 8 गोल स्कोर किए। फ्री स्कोरिंग फुटबॉल ये टीम खेल रही है। वेल्स के अगेंस्ट 4 मारे, उससे पहले रसिया के अगेंस्ट भी 4 गोल मारे। कैस्पर डोलबर्ग जिनको पहला स्टार्ट मिला और अपने पहले यूरो 2020 के मैच में ही 2 गोल मारे। जुआकिम महेले 1 गोल और मार्टिन ब्रेथवेट का भी फाइनली गोल आया था। पोजीशन डेनमार्क ने डोमिनेट की थी। Short chances create big chances सब डेनमार्क के काफ़ी अच्छे थे, तो बहुत ए वन परफॉर्मेंस डेनमार्क का रहा था। अगर हम देखेंगे Czech Republic ने एक बहुत बड़ा उलटफेर किया था, 2-0 फेवरेट्स नीदरलैंड को हरा के बाहर कर दिया था। होलेस और पैट्रिक शिक्ट का यहाँ पे गोल आया था। अगर आप देखेंगे पोजीशन लगभग 50-50 थी, बाकी short chances create big chances भी Czech Republic के अच्छे थे। तो दोनों टीम्स बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस करके यहाँ तक पहुँची है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच ये होने वाला है। अब एक चीज़ कहना चाहूँगा, लाइनअप आने के बाद इस मैच की 8 ग्रैंड लीग और एक फाइनल एसएल टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लीजिए। पूरा यूरो 2020 कैंपेन मैं यहीं कवर कर रहा हूँ, सारे मैचेस कवर कर रहा हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। 2.7 के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा और मोस्टली मैचेस की मैं 8 ग्रैंड लीग टीम भी पोस्ट करता हूँ, तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए Telegram Channel के साथ। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले डेनमार्क की बात करता हूँ। वैसे इन दोनों टीम्स में ज़्यादा फर्क है नहीं, लेकिन मेरे को स्लाइटली यहाँ पे डेनमार्क फेवरेट्स लग रही है। 60-40 मैं डेनमार्क के साइड हूँ, यानी कि मुझे 60% चांसेस लग रहे हैं कि डेनमार्क ये मैच निकाल लेगी।
तो अब डेनमार्क क्या है, three in the back formation में खेलने लगी है और जब से थ्री इन द बैक में है काफ़ी इंप्रेसिव इन्होंने परफॉर्मेंसेस किया है, खासतौर पे इनके विंग बैक्स ने जिनको विड्थ प्रोवाइड हुई है और इन्होंने पूरा फायदा उठाया है। कैस्पर श्माइकल इनके गोलकीपर है। अभी के लिए यहाँ पे गोलकीपिंग सिलेक्शन अनडिसाइडेड है। दोनों टीम्स के बाद बहुत बढ़िया शॉट स्टॉपर्स हैं, तो अभी के लिए सिलेक्शन लीव करते हैं। थ्री इन द बैक में कियार क्रिश्चियनसन वेस्टिगार्ड इनके तीन सेंटर बैक है। इसके अलावा डेनी वास और जोआकिम महेले भी इनके डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है, जो कि इनके विंग बैक है। इनके डिफेंस से मेरी टॉप टू चॉइस इनके विंग बैक्स रहेंगे महेले और वास। अगर आप देखेंगे महेले का क्या बेहतरीन टूर्नामेंट जा रहा, सीरी ए में अटलांटा के लिए खेलते हैं और यहाँ पे अभी बैक टू बैक लास्ट दो मैचेस में दो गोल स्कोर कर चुके हैं महेले। ओवरऑल बहुत बढ़िया इन्होंने लेफ्ट साइड से परफॉर्मेंस किया है, दो गोल हैं, काफ़ी चांसेस क्रिएट कर रहे हैं, लेफ्ट साइड से बहुत अटैकिंग डिस्प्ले प्रोड्यूस कर रहे हैं, डिफेंसिव पॉइंट देंगे, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट देंगे। तो एक लो स्कोरिंग मैच में महिले को इवन आप एक कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन भी अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। वास ने भी ओवरऑल काफ़ी अच्छा किया है और वास वैसे ही जनरली बहुत अच्छा करते हैं राइट विंग बैक पोजीशन से, से ला लीगा में वेलेंसिया के लिए खेलते हैं, ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देंगे। अब मिनिमम थ्री या फोर डिफेंडर्स आप इनके पिक कर सकते हैं डेनमार्क के, क्लीन शीट का डिसेंट चांस मुझे लग रहा है। तो उस केस में मेरी थर्ड चॉइस फिलहाल के लिए क्रिश्चियनसन रहेंगे। एक तो इनका सिलेक्शन आई है और टूर्नामेंट में एक रैंडम गोल भी इन्होंने मारा, इसके अलावा हेडिंग एबिलिटी अच्छी है, टैकलिंग इंटरसेप्शन पासिंग पॉइंट देंगे। देन अगर आप एक एक्स्ट्रा डिफेंडर ले आ रहे, मे बी के आर वेस्टिगार्ड में से किसी एक के साथ जा सकते हैं। ओवरऑल वेस्टिगार्ड की हेडिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन के आर इनके लीडर इन द पिच है, बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है, बड़े मैच में एक्सपीरियंस श्योरली काम आता है। तो फिलहाल के लिए तीन या चार डिफेंडर्स आप इनके पिक कर सकते हैं। होइबर्ग और डिलेनी दो डिफेंसिव मिडफील्डर है, डिलेनी प्रॉपर डिफेंसिव रोल में खेलेंगे, अटैक ज़्यादा नहीं करते, पासिंग टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट आपको देंगे। फिलहाल के लिए अभी के लिए जीएल पे कहूँगा। होयबर्ग इनके सबसे इंपॉर्टेंट मिडफील्डर हैं एरिक्सन की गैर मौजूदगी में। इस सीजन तीन असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं इस टूर्नामेंट में और इसके अलावा टैकलिंग इंटरसेप्शन पासिंग हर चीज़ के पॉइंट देंगे, चांसेस क्रिएट भी कर रहे हैं, रैंडम गोल भी स्कोर कर सकते हैं। और होयबर्ग एक ऐसे प्लेयर हैं जो हर मैच में आपको 20 से 25 से Fantasy पॉइंट देते ही देते हैं, तो होयबर्ग को हम बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते। टॉटनम के मैच में भी आपको याद होगा हर मैच में लगभग हम इनको पिक करते हैं। एक लो स्कोरिंग मैच में अच्छे reliable captaincy vice captaincy option भी हो सकते हैं। इसके अलावा एक चीज़ कहना चाहूँगा, एरिक्सन फील्ड में नहीं थे तो उसी दिन जो पेनाल्टी हुई थी वो होयबर्ग ने ली थी, लेकिन मिस की थी। इसका मतलब यह है हो मे बी अभी भी पेनाल्टी टेकर होइबर्ग हो सकते हैं या नहीं भी हो सकते हैं, तो एक फिफ्टी फिफ्टी चांस है। इस वजह से होइबर्ग को हम बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे, मस्ट पिक प्लेयर रहने वाले हैं। अब ये फॉल्स नाइन खेलना है जिसमें ब्रेथवेट, डाम्सगार्ड और डोलबर्ग इनके फॉरवर्ड होंगे। डोलबर्ग को लास्ट मैच में स्टार्ट मिला, दो गोल मारे, लेकिन डोलबर्ग पे मुझे अभी भी ट्रस्ट नहीं है, हिट एंड मिस प्लेयर कहूँगा। उसका रीजन ये है नीस में खेलते हैं, लीग वन में परफॉर्मेंस नहीं किया, लेकिन उससे पहले आई में खेलते थे, वहाँ इन्होंने बहुत गोल मारे। और जो पिछला मैच हुआ था डेनमार्क का वेल्स के अगेंस्ट, वो आई के ही होम स्टेडियम एम्स्टर्डम अरीना में हुआ था और वहाँ इनको डोलबर्ग को खेलने का बहुत एक्सपीरियंस है, तो वहाँ ये दो गोल मार गए। ऐसा नहीं कह रहा हूँ आज भी गोल नहीं मार सकते, अगर इनके पास क्वालिटी सर्विस आती है श्योरली स्कोर कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल अभी के लिए मेरे को डोलबर्ग पे ट्रस्ट नहीं है, मे बी मैं इग्नोर कर सकता हूँ। मेरे को इनसे ज़्यादा ट्रस्ट ब्रेथवेट में है, जिनका सीजन अच्छा गया। फाइनली पिछले मैच में गोल जरूर आया, लेकिन बहुत बार क्लोज आए गोल मारने के और मिस इन्होंने किया। ब्रेथवेट बार्सिलोना के प्लेयर हैं, अच्छे रिलायबल ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। हालांकि सिलेक्शन आप देखेंगे डोलबर्ग का हाई है, ब्रेथवेट का लेस है। डाम्सगार्ड बहुत अच्छा टूर्नामेंट डाम्सगार्ड का किया, क्या इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, एरिक्सन की गैर मौजूदगी में उनकी कमी खलने नहीं दी है। इमर्जिंग प्लेयर के तौर पे उभरे हैं और ऑफेंसिवली बहुत अच्छा कर रहे हैं, बहुत चांसेस क्रिएट कर रहे हैं। और मैं एक जगह पढ़ रहा था कि पिछले जो सात डेनमार्क के गोल पड़े हैं उसमें छः में डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट रहा है डेम्सगार्ड का, कुछ ना कुछ उन्होंने किया है, या उन्होंने वहाँ पे की पासिंग की है जिससे वो गोल प्रोड्यूस हुआ, या उन्होंने असिस्ट दिया या खुद गोल मारा है। तो डेम्सगार्ड बहुत इंपॉर्टेंट मस्ट पिक प्लेयर रहने वाले हैं। तो ओवरऑल ये डेनमार्क की प्रोबेबल इलेवन है। सभी सिनेरियो सभी मेन प्लेयर्स के बारे में एक्सप्लेन कर दिया। ये इनके अभी तक के इस यूरो ट्वेंटी ट्वेंटी के स्टेट है। ये स्टेट देख के आपको टीम बनाने में काफ़ी हेल्प हो सकती है। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की लाइन अप आने के बाद आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सब्स वाला चैनल आपको मिल जाएगा, तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरा यूरो ट्वेंटी ट्वेंटी में यही कवर कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस में यही कवर करता हूँ। Czech Republic की बात करते हैं, सबको सरप्राइज करके ये टीम क्वार्टर फाइनल तक पहुंच गई है। वेचलिक इनके गोलकीपर है, बहुत अच्छे शॉट स्टॉपर है, सविया में खेलते हैं ला लीगा में और अच्छे सेविंग पॉइंट श्योरली आपको दे सकते हैं। पिछले मैच में भी इन्होंने बहुत सेव्स किए थे नीदरलैंड्स वाले मैच में। सुफाल, सेलुस्का, कलास और बोलिन इनके चार डिफेंडर हैं। अब मैं इनके उतने ज़्यादा डिफेंडर्स नहीं ले आऊँगा, मिनिमम एक या मे भी हो सकता है दो आप पिक करें। इनके डिफेंस में मेरी number one choice Vladimir Coufal रहेंगे, वेस्ट हैम के प्लेयर हैं और राइट साइड से बहुत अटैक करते हैं, बहुत डिफेंसिव पॉइंट भी आपको देंगे। एक दो टैकल्स, एक दो इंटरसेप्शन, एक दो चांसेस क्रिएट करते हैं, थोड़े पासेस बनाते हैं, तो फिर भी ये बीस से पच्चीस पॉइंट हमें दे ही देंगे। फिलहाल के लिए सुफाल मेरी नंबर वन चॉइस है। असिस्ट पोटेंशियल भी इनका बहुत अच्छा है। अभी तक टूर्नामेंट में आया सिर्फ एक ही असिस्ट है, लेकिन ज़्यादा करने में केपेबल है। अगर आपको किसी और के साथ जाना है, मे बी आप कलास या बोरिल में से किसी एक को पिक कर सकते हैं। बोरिल लास्ट मैच में नहीं खेले थे, उससे पहले इन्होंने डिसेंट किया। कलास ने लास्ट मैच में एक हेडेड असिस्ट दिया था, हेडर से उन्होंने फ्लिक किया था जो कि होलेस ने स्कोर किया था गोल, तो कलास भी डिसेंट ऑप्शन है डिफेंसिव वाइज। अब होलेस और सूचक इनके दो डिफेंसिव मिडफील्डर हैं। होलेस का लास्ट मैच में गोल आया था और इन, अब इनका सिलेक्शन भी बढ़ गया, तो एक सेफ प्लेयर हो गए हैं। और पिछले मैच में इन्होंने डिफेंसिव पॉइंट भी काफ़ी दिए थे, एक असिस्ट भी किया था, एक गोल भी किया था, तो अभी के लिए इनफॉर्म है, एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं डेफिनेटली। हालांकि हंड्रेड परसेंट रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन एज अ सेफ्टी वाइज आप इनको पिक करके चलिए, क्योंकि सिलेक्शन बहुत आई है। अगर मान लीजिए अच्छा परफॉर्मेंस इनका आया, आपके अपोनेंट ने इसको पिक किया हो, आपने नहीं किया हो, तो आप वहीं पे गेम हार जाएंगे। तो फिलहाल के लिए सेफ प्लेयर है, होलेस इंपॉर्टेंट रहेगा।
सूचक को ऑलमोस्ट हर चेक रिपब्लिक के गेम में मैंने पिक किया है। वेस्ट हैम के लिए क्या सीजन किया था, टेन प्लस गोल मारे थे इस बार। हेडिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। अभी तक टूर्नामेंट में एक ही असिस्ट दिया है, लेकिन सूचक ऐसा प्लेयर है कभी भी कॉर्नर सेट पीसेस के थ्रू हेडेड गोल कर सकता है। बहुत क्वालिटी है इस प्लेयर के पास, तो सूचक को मैं अंडर एस्टिमेट नहीं करूंगा। डिफेंसिव ऑफेंसिव दोनों पॉइंट देगा। अब आप देखेंगे इनके फॉरवर्ड में मासूपास्ट, बाराक और सेप्चिक अटैकिंग मिडफील्ड में खेलेंगे और पैट्रिक शिक इनके लोन नंबर नाइन है। अगर मैं बताऊँ मासूपाक और सेप्चिक को अभी के लिए मैं इग्नोर करूंगा क्योंकि सब प्लेयर हम पिक नहीं कर सकते और ये दोनों का अभी तक उतना ज़्यादा खास टूर्नामेंट भी नहीं गया, तो दोनों अभी के लिए जीएल पिक है। बराक को आप डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं, अगर आपने लास्ट मैच देखा होगा सारे कॉर्नर किक फ्री किक यही ले रहे थे और इन्होंने इसके अलावा बहुत ज़्यादा चांसेस वगैरह क्रिएट भी किया था और गोल मारने के क्लोज भी आए थे। हालांकि इनका सिलेक्शन बहुत बहुत लो है, इवन पाँच परसेंट से भी कम है, लेकिन बराक डेफिनेटली आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। मे बी आप होलस को हटा के बराक के साथ जा सकते हैं, थोड़े से रिस्क टेकर जरूर रिस्क जरूर होगा, लेकिन ओवरऑल बराक बहुत क्वालिटी प्लेयर है। सीरी ए में हेलास वेरोना के लिए भी इनका बहुत अच्छा सीजन इस बार गया था। अब बात करते हैं पैट्रिक। अभी तक चेक रिपब्लिक ने इस टूर्नामेंट में पाँच गोल मारे हैं, जिसमें से चार गोल पैट्रिक शिक ने मारे और उसमें चार में एक गोल इनका पेनाल्टी में भी आया है। इनके मेन पेनाल्टी टेकर टेलिस्मैन यही है और कुछ भी चेक रिपब्लिक को उम्मीद होगी आज वो सबसे ज़्यादा पैट्रिक शिक से ही होगी गोल स्कोरिंग की। ओवरऑल गोल्डन बूट चेस कर रहे हैं, उसका रीजन ये है इनके चार गोल हैं, क्रिस्टियानो रोनाल्डो के पाँच गोल हैं। इसके अलावा इनके जितने क्लोज राइवल्स हैं अभी गोल्डन बूट के लिए लुकाकू, फॉसबर्ग, ये सभी का टूर्नामेंट ओवर हो गया है। तो पैट्रिक शिक के पास एक बहुत अच्छा मौका है गोल्डन बूट जीतने का। अगर यह आज एक या दो गोल मारते हैं तो गोल्डन बूट की रेस में भी बहुत आगे हो जाएंगे। इस वजह से इनकी मोटिवेशन भी बहुत ज़्यादा हाई रहने वाली है। ओवरऑल बहुत क्वालिटी प्लेयर है, आप डेफिनेटली इनको अपनी टीम में पिक करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं इन केस अगर आपको लगता है दोनों साइड से स्कोर आएगा। अगर आपको लगता है डेनमार्क की प्रॉपर क्लीन शीट आएगी तो आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क ज़रूर ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूंगा। बहुत क्वालिटी प्लेयर है, बहुत इनफॉर्म है और बुंदेसलीगा, सीरी ए दोनों में बड़े बड़े क्लब में खेला है, एएस रोमा में खेला है, आरबी लेप्जिग में खेला है और अच्छा परफॉर्मेंस लगातार इन्होंने किया है। तो ये ओवरऑल चेक रिपब्लिक की प्रोबेबल इलेवन थी। सभी सिनेरियो, सभी मेन प्लेयर्स के बारे में एक्सप्लेन कर दिया। ये इनके अभी तक के इस सीजन के स्टेट हैं। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है वन वन ड्रॉ या टू वन डेनमार्क। तो स्लाइटली मैं डेनमार्क के फेवर वाली टीम के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ये टू वन चेक रिपब्लिक या वन नील चेक रिपब्लिक भी हो सकता है, किसी भी साइड मैच जा सकता है। हो सकता है गोललेस ड्रॉ होके पेनाल्टीज में ये मैच चले जाए। तो तो फिलहाल के लिए जो मैंने डेमो रफ टीम बनाई है उसमें देखते हैं तो वेचलिक मैंने चेक के गोलकीपर लिया, आप यहाँ पे श्योरली माइकल के साथ जा सकते हैं। अब जो मैंने तीन डेनमार्क के डिफेंडर्स मैंने पिक किया है, वास पिक किया है, महेले पिक किया है, दो default must pick player. Christensen के प्लेस में आप मे बी यहाँ पे साइमन कियार या वेस्टीगार्ड में किसी एक के साथ जा सकते हैं। और मैंने यहाँ से सुफाल पिक किए। सूचक, होलेश, डांसगार्ड और होइबर्ग मेरे मिडफील्डर हैं। ब्रैथवेट और शिक मेरे फॉरवर्ड हैं। ब्रैथवेट के प्लेस में शोल आप डोलबर्ग को पिक कर सकते हैं, जिनका सिलेक्शन भी हाई होगा, पिछले गेम में दो गोल आए हैं। और एक और आप चेंज कर सकते हैं, आप यहाँ पे होलेश के प्लेस में बराक पे रिस्क ले सकते हैं, जो मैंने अभी बताया था। ओवरऑल यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए शिक बहुत अच्छे ऑप्शन है, सूचक डिसेंट ऑप्शन है, महेले बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, होइबर्ग अच्छे ऑप्शन है। अगर आप थोड़े से रिस्क टेकर हैं, मे बी आप डांस गार्ड पे भी रिस्क ले सकते हैं या इवन ब्रेथवेट पे भी। तो ओवरऑल ये एक डेमो रफ टीम है। लाइनअप आने के बाद श्योरली इसमें चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं। तो मेरी फाइनल स्मॉल लीग टीम आठ ग्रैंड लीग टीम के साथ आपको Telegram Channel में मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लीजिए।